प्रिया के माबाप दोनों काम पर जाते थे इसलिए प्रिया दिन भर अपने नाना नानी के घर पर रहती थी लेकिन एक शाम इस मासूम बच्ची के साथ एक अन्होनी घटना घटी थी प्रिया को किड्नाप हुए लगबग एक दिन हो गया था लेकिन पुलिस की इतनी कोशिशों के बावजूद भी इस सम्वेधन शील्ड केस में उन्हें कोई ब्रेक्थ्रू नहीं मिला था इस बच्ची का मामला बहुत संसिटिक है वो स्पेशल चैल्ड है अगर उसे कुछ हुआ तो हमारी पुलिस फोर्स के लिए बड़ी शर्म की बात होगी कविता को IPC की धारा 302 के तहट मर्डर के लिए पुर्शोत्म और कविता को धारा 201 के तहट सुबूत मिटाने के लिए और धारा 34 के तहट कॉमन इंटेंशन के लिए गिरिफतार किया गया है कविता इस वक्क काफी मानसिक तनाव में है और अपने किये पर पच्टा रही है प्रिया के साथ जो कुछ भी हुआ वो बेहत दुखत और अमान भी है आपसे फिर मुलाकात होगी ग्राइम पेट्रोल सतर्क में एक और नए केस के साथ तब तक अपना खयाल रखें सुरक्षित रहें जए